दोस्तों, सुप्रभात। आपका स्वागत है हमारे daily current affairs की सीरीज में। आज है तेरह मई और हम डिस्कस करेंगे बारह और तेरह मई के कुछ इंपॉर्टेंट current affairs MCQs के साथ। तो बने रहिए हमारे साथ सेशन के एंड तक। स्टार्ट करते हैं हम आज का सेशन। फर्स्ट क्वेश्चन है आज के सेशन का, Who is the Nepalese mountaineer who has climbed Mount Everest for the 29th time and beat his own record? Option A Pasang Dawa, option B Mingma Sherpa, option C Kami Rita Sherpa and option D Rakesh Gurung. तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी यानी कामी रीता शेरपा। ये है कामी रीता शेरपा। इन्होंने ट्वेंटी नाइन्थ टाइम जो है माउंट एवरेस्ट को फतेह कर अपना ही रिकॉर्ड ब्रेक किया है। अगर इनके बारे में हम और भी बात करें तो इन्होंने पहली बार 1994 में माउंट एवरेस्ट को फतेह किया था। उसके बाद से ये लगभग हर साल माउंट एवरेस्ट को क्लाइंब करने लगे और लास्ट ईयर 2023 में इन्होंने दो बार माउंट एवरेस्ट को फतेह किया था। इन्हें लोग एवरेस्ट मैन के नाम से भी जानते हैं। इनके एज की बात करें तो इनकी एज है 54 इयर्स और यह जो है सीनियर माउंटेन गाइड है सेवन समिट ट्रैक्स में। सेवन समिट ट्रैक्स में ये सीनियर माउंटेन गाइड हैं और यह जो उपलब्धि है ट्वेंटी नाइन्थ टाइम्स यह जो माउंट एवरेस्ट को इन्होंने फतेह किया है सेवन समिट ट्रैक्स के द्वारा ऑर्गेनाइज किए गए एक्सपेडिशन में इन्होंने यह उपलब्धि हासिल की है। इनके साथ अदर कंट्रीज के कुछ ट्वेंटी क्लाइंबर्स भी इनके साथ इस एक्सपेडिशन में शामिल थे। अगर हम बात करें कामी रीता शेरपा की तो यह जो है नेपाल के सोलुखुम्बु के जो थेम विलेज है यहाँ के रहने वाले हैं। अगर इनके बारे में और भी उपलब्धि के बारे में जानें तो इन्होंने माउंट केटू, चो ओयू, लाहोत्से एंड मनासलू इन्हें भी फतेह किया है। तो आप याद रखेंगे कामी रीता शेरपा, इन्होंने record twenty ninth time Mount Everest को फतेह किया है और ऐसा करने वाले यह फर्स्ट माउंटेनियर हैं और इनके बारे में सारी डिटेल्स हमने यहाँ पे जान ली। नाउ अगला क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है regarding P S four engine, consider the following statements. Recently, the P S four engine, which is used as the engine for the fourth stage of the Polar Satellite Launch Vehicle, has been redesigned by ISRO using three D printing. Statement 2 है, the three D printing process uses computer-aided design software to make three-dimensional objects layer by layer. Statement 3 है, in this method, layers of a material such as plastic, composites or biomaterials are built up using an additive manufacturing technology to construct objects that vary in size, shape, softness and color.
आपको बताना है how many of the statements given are correct. Option A only one, option B only two, option C all three and option D none. इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी यानी all three. All three statements जो हैं वो करेक्ट हैं related regarding P S four engine के रिलेटेड सारे स्टेटमेंट्स यहाँ पे करेक्ट है। यह जो पी एस फोर इंजन है इसे इसरो द्वारा अभी रीडिजाइन किया गया है थ्री डी प्रिंटिंग टेक्नोलॉजी का यूज करके, और यहाँ पे ये दोनों स्टेटमेंट्स आप three D printing technology related इन स्टेटमेंट्स को ध्यान में रखेंगे। रिसेंटली इसे जो है इसरो ने रीडिजाइन किया पी एस फोर इंजन को और रीडिजाइन कर उसका सक्सेसफुल जो है हॉट टेस्टिंग भी इसरो ने किया है, इसलिए यह अभी न्यूज़ में है। अगर इस टेक्नोलॉजी की बात करें तो इस टेक्नोलॉजी के यूज से जो प्रीवियस में इसके 14 कंपोनेंट्स थे उसे रिड्यूस कर सिंगल, सिंगल पीस बनाने, इंजन बनाने में इसरो को इसमें उपलब्धि मिली है। और यह जो है इस टेक्नोलॉजी के यूज से प्रोडक्शन का जो ओवरऑल टाइम था इस इंजन का उसका 60% रिड्यूस हो गया है। तो इम्पॉर्टेंट हो जाता है, आप याद रखेंगे पी एस फोर इंजन के बारे में कि इसमें थ्री डी टेक्नोलॉजी का यूज कर इसे रीडिजाइन किया इसरो ने और इसमें कंप्यूटर एड डिजाइन सॉफ्टवेयर का यूज है और साथ में यहाँ पे एक और कीवर्ड है एडिटिव मैन्युफैक्चरिंग टेक्नोलॉजी। तो इन सारी चीज़ों को आप याद रखेंगे। अगला क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, recently the fourth ASEAN India trade meeting was held at option A New Delhi India, option B Jakarta Indonesia, option C Putrajaya Malaysia and option D Bangkok Thailand. तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी यानी ऑप्शन नंबर सी यानी पुत्रजया मलेशिया। यहाँ पे जो है fourth ASEAN India trade meeting जो है वह रिसेंटली ऑर्गेनाइज हुआ है और यह जो फोर्थ जॉइंट मीटिंग जो ऑर्गेनाइज हुआ है पुत्रजया मलेशिया में for the review of for the review of एतिगिया यानी ASEAN India trade in goods agreement, इसके रिव्यू के लिए यह मीटिंग ऑर्गेनाइज हुआ और इस मीटिंग में इंडिया के साथ सभी 10 आसियान कंट्रीज के जो मेंबर्स हैं उन्होंने पार्टिसिपेट किया था। और इस जो है यह ट्रेड एग्रीमेंट को more trade facilitative and beneficial बनाने के लिए टोटल 8 सब कमिटीज़ को अभी कंस्टिट्यूट किया गया है और यह 8 सब कमिटीज़ के डिफरेंट एरियाज को रिव्यू करने के लिए इन कमिटीज़ को कंस्टिट्यूट किया गया है। अगर हम जानें कि कौन-कौन से एरियाज हैं तो कुछ एग्जाम्पल्स हैं जैसे national treatment and market access, technical regulations and conformity access procedures and legal and institutional issues. तो ये कुछ एरियाज हैं जिन पे ये 8 सब कमिटीज़ है और भी एरियाज है, मैंने बस उदाहरण के लिए कुछ एरियाज का यहाँ पे जिक्र किया है। अगर हम बात करें कि इसका जो नेक्स्ट मीटिंग है फिफ्थ जॉइंट कमेटी मीटिंग, वह 29 से 31 जुलाई 2024 को जकार्ता इंडोनेशिया में ऑर्गेनाइज किया जाएगा।
तो अब हम जान लेते हैं थोड़ा सा ASEAN India trade agreement related कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट्स को जान लेते हैं। यह जो ASEAN India trade in goods agreement है, यह जो है इंडिया और आसियान के बीच का ट्रेड एग्रीमेंट है। और यह कब साइन हुआ था? तो seventh ASEAN economic ministers India consultations Bangkok Thailand में के दौरान यह ट्रेड एग्रीमेंट को साइन किया गया था, जो 2010 में इफेक्ट में आया, यानी यह ट्रेड एग्रीमेंट इंडिया और आसियान के बीच 2009 में साइन हुआ, 2010 में इफेक्ट आया। और इसे जो है India free trade agreement, ASEAN India free trade agreement के नाम से भी जानते हैं। और अगर हम बात करें कि 2014 में, वर्ष 2014 में सेपरेट एग्रीमेंट को फिर से साइन किया गया था। नाउ अब हम जानते हैं थोड़ा सा आसियान के बारे में। आसियान का फुल फॉर्म आप जानते हैं, आसियान यानी association of South East Asian Nations, ये इसका फुल फॉर्म हो जाता है। यह कब स्टैब्लिश हुआ था? तो 1967 में आसियान को स्टैब्लिश किया गया था। और इसके फाउंडिंग मेंबर्स थे Indonesia, Malaysia, Philippines, Singapore and Thailand. ये हैं आसियान के फाउंडिंग मेंबर्स। और रिसेंटली टोटल टेन मेंबर्स हैं आसियान ग्रुप में, और टोटल वो जो टेन मेंबर्स हैं उनके नाम है Indonesia, Malaysia, Philippines, Singapore, Thailand, Brunei, Laos, Myanmar, Cambodia and Vietnam. ये टोटल टेन मेंबर्स हैं आसियान के। नाउ चलिए अब हम अगले क्वेश्चन पे मूव करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, who is the first Indian male wrestler to qualify for the Paris Olympics? Option हो जाए, सॉरी, ऑप्शन है Aman Sehrawat, option B Ravi Dahiya, option C Deepak Punia and option D Bajrang Punia. तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए यानी अमन सहरावत। अभी जो रिसेंटली क्वालिफाइंग जो प्रोसेस चल रहा है उसमें जो है पहले मेल रेसलर जो अभी रिसेंटली क्वालिफाई किए हैं अपकमिंग 2024 ओलंपिक्स के लिए, वो है अमन सहरावत। और अमन सहरावत एंड निशा दाहिया समेत टोटल अभी 60 जो है 60 इंडियंस अभी तक 2024 ओलंपिक्स के लिए क्वालिफाई कर चुके हैं। बाकी की डिटेल्स हम अपकमिंग सेशंस में देखेंगे और भी अपडेट्स आ जाने के बाद। मैंने आपको 2024 ओलंपिक्स रिलेटेड कुछ इंपॉर्टेंट न्यूज़ आपसे डिस्कस करे हैं, प्रीवियस दो तीन सेशंस में मैंने डिस्कस करे हैं। आप चाहें तो प्रीवियस सेशंस को देखकर उन, उन सारे न्यूज़ को देख सकते हैं। बाकी की डिटेल्स हम अपकमिंग डेज में और भी अपडेट्स आ जाने के बाद देखेंगे। चलिए अब अगला क्वेश्चन देखते हैं।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, recently who has won two bronze medals at the para power lifting world cup 2024 in Pattaya, Thailand? Option A Kasturi Rasamani, option B Ashok Malik, option C Sakina Khatun and option D Paramjeet Singh. तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी यानी सकीना खातून। ये है सकीना खातून, इन्होंने वुमेन, वुमेन के 55 केजी कैटेगरी में 93 केजी को लिफ्ट कर best lift, best lift and total lift category में, सॉरी टोटल लिफ्ट कैटेगरी में मेडल्स जीते हैं, दो मेडल्स जीते हैं, दो ब्रॉन्ज मेडल्स जीते हैं। तो यह है सकीना खातून, इन्होंने दो ब्रॉन्ज मेडल जीते हैं para power lifting world cup 2024 में, जो पताया थाईलैंड में ऑर्गेनाइज किया गया है। और अगर अदर ऑप्शंस की बात करें तो ऑप्शन नंबर बी यानी ये है अशोक मलिक, इन्होंने जो है मेन की 65 केजी कैटेगरी में गोल्ड मेडल जीता है, गोल्ड मेडल जीता है। और यहाँ पे अगर हम थर्ड फोर्थ ऑप्शन की बात करें परमजीत सिंह, तो इन्होंने जो है अभी 49 केजी की कैटेगरी में, मेन की 49 केजी की कैटेगरी में सिल्वर जीता है। और फर्स्ट ऑप्शन कस्तूरी राजामणि, इनके बारे में बात करें तो यह वुमन की 67 केजी कैटेगरी में इन्होंने ब्रॉन्ज जीता है। तो ये सारे फैक्ट्स हो जाते हैं, इन्हें आप ध्यान रखेंगे। नाउ अगला क्वेश्चन देखते हैं। इस क्वेश्चन का आंसर आप मुझे कमेंट सेक्शन में बताएंगे। अभी तुरंत हमने प्रीवियस के स्लाइड्स में इसे डिस्कस किया है। In what year did Kami Rita Sherpa first climb Mount Everest? Option A 1993, option B 1994, option C 1995 and option D 1996। इसका आंसर जो होगा वो आप मुझे कमेंट सेक्शन में बताएंगे। इस क्वेश्चन के साथ हम आज का सेशन यहाँ पे एंड करते हैं। आपसे मिलेंगे अगले सेशन में कुछ न्यू टॉपिक्स के साथ। नेक्स्ट डे मिलते हैं। धन्यवाद।